अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक वा शेयर करें आज मैं आपके साथ बात करने जा रहा हूँ निकी कर जूते खा नहीं यकीन तो करके देख सुनने में ये वाक्या बहुत ही अजीब लगता है क्योंकि हमारे शास्त्रों ने, हमारे रिशिमुनियों ने, हमारे पूरवजों ने और यहां तक की हमारे घरवालों ने हमें आज तक यही सिखाया है कि बेटा निकी करो, निकी का फल कभी भी बुरा नहीं होता जो किसी के साथ अच्छा करता है उसके साथ अच्छा ही होता है वह परमात्मा उसके साथ अच्छा ही करते हैं लेकिन जोति शास्तर में एक ऐसा योग है जिसके कारण अगर आप निकी करेंगे अच्छे रस्ते पर चलेंगे लोगों की भलाई करेंगे तो आपको उसके दुश परिनाम भोगने पड़ेंगे और कई बार तो हमारे एक्सपिरियंस में जोतिशास्त्र में ऐसी ऐसी कुंडलियां आई के जिनको इन योगों के कारण कई बार जेल तक भोगनी पड़ी कि ये बातें कैसे जूटी हो गई कि नेकी कर और जूतेखा यानि कि लाल किताब खुद लिखती है जूतिश का महान गरंथ कर भला हो भला अंत भले का भला तो इतना बड़ा गरंथ भी ये बात कहता है लेकिन एक योग एक योग कुंडली में ऐसा होता है जो नेकी करने के बाद भी आपकी धजियां उड़ा देता है वह कई बार तो बड़े ही दुश परिनाम आपको देता है तो ज़्यादा देर न करते हुए उस योग के बारे में मैं आपसे चर्चा करता हूँ तो आईए जानते हैं उस योग के बारे में तो ये है वो योग ये देखिए मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ ये तीन तरह मैंने क्यों लिखा एक्चुली है ये एक ही ग्रह जैसे अगर आप जोतिश का ग्यान नहीं भी रखते न तो आप अपना टेबा सामने लेकर बैठ जाएए मैं आपको इतनी सरलता से समझाऊंगा कि आप भी जोतिश के ग्याता बन जाएंगे जैसे ये अक्षर लिखे हैं दो, एक, तीन, चार इनका कोई महत्व नहीं है इनको आपने गोर नहीं करना लाल किताब इन अक्षरों को नहीं मानती अब यहाँ पर लिखा है च यानि कि इसका अर्थ है चंदर्मा, हो सकता है आपके टेवे में इस धन से च लिखा हो, फिर इंग्लिश में लिखा है मून, हो सकता है आपके टेवे में लिखा हो मून, फिर लिखा है चंदर्मा हो सकता है आपके टेवे में लिखा हो चंदरमा तो ये ग्रह एक ही है इसके नाम तीन तरह से लिखे गए है यानि कि आप confused ना हो इन में से कोई भी अक्षर आपका हो तो आप समझे कि आपका चंदरमा खना नंबर चार में है ये देखिए कैसे एक दो तीन चार यहां से एक गिंती शुरू होती है ये पहला घर है ये दूसरा घर है ये तीसरा घर है और ये चोथा खाना नंबर चार में आपका इसका मतलब है चंदरमा है बाकी मैं सब अक्षरों को मिटे रहा हूँ साफ कर रहा हूँ क्योंकि ये मैंने सरफ आपको समझाने के लिए यहां पर लिखे थे तो पहली शर्त ये पूरी हो गई कि यहां पर चंदरमा हो अब दूसरी कंडिशन क्या है इसके बिलकुल सामने दसमे घर में एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यहां पर हो सकता आपके टेवे में लिखा हो गुरु ठीक है मतलब संकेत इसका फिर हो सकता है गुरु लिखा हो यहां ब्रस्पती लिखा हो इन में से कोई भी लिखा हो सकता है अब मैं इनको मिटा रहा हूँ इन तीनों में से चारों में से कोई भी अक्षर लिखा हो सकता है अंतिम जो होता है कई बार इंगलिश की कुंडली बनी होती है तो वहाँ पर जूपिटर हो सकता आपके टेवे में लिखा हो तो यानि कि अप योग क्या बन गया चंदर्मा चोथे घर में और जूपिटर भरस पती दसमे घर के इसको अब दसमा घर बोलते है यहाँ पर क्या अक्षर लिखा है यह महत्तव नहीं लगता इसके साथ और कितने ग्रै बैठे हैं यहाँ मंगल लिखा है यहाँ सूरे लिखा है यहाँ बुद्ध लिखा है इनको आपने मैटर नहीं करना आपने सरफ यह देखना है कि यहाँ चंदर्मा लिखा है और यहाँ जूपिटर लिखा है तो समझ लीजिए मैं इसी योग के बारे में आपके साथ बात कर रहा हूँ अब इस योग में होता क्या है इसको आम सधारन बाशा में लाल किताब के अनुसार या कहिए कि प्राश्र जोतिश के अनुसार आम तोर पर कहा जाता है कि दृष्टी सवन से ये गजगेसरी योग बन रहा है लेकिन मैं बात कर रहा हूँ चोथे घर में चंदरमा हो और दसमे घर में बरस्पती हो तो ऐसे इंसान पर ये बात लागू होती है नेकी कर जूते खा नहीं जकीन तो करके देख चोथे घर का चंदरमा बहुत ही इमोशनल किसी की भी दर्द में जल्दी बह जाने वाला भावनाओं में बह जाने वाला किसी का भी भला करने वाला यहां पर चंदरमा होता है दिल का साफ होता है और बरस्पती जो खाना नंबर यहां दसमें आ गया यह यहां पर नीच राशी का हो गया नीच राशी का बरस्पति होने के कारण अपने अच्छे परिनाम देने की बजाए दुश परिनाम देने लग पड़ा अब जो बरस्पति के देव है ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी का कार है क्या था? लोगों की भलाई करना, लोगों को आशिर्वात देना और हम ध्यान से देखते हैं तो ब्रह्मा जी ने कभी किसी के साथ यूद नहीं किया तो ये ब्रह्मा जी का जब शाक्षात अवतार बन जाते हैं ब्रस्पती दस वाले तो लोग इनसे नजायस फैदा उठाते हैं चुस्ती चलाकी ये अपनी खो देते हैं अब हुआ क्या मेरे पास एक तेवा आया वैसे तो धेरो एक्जामपल पढ़ी हैं एक तेवा आया एक इंसान यही सेम योग था चंदर चार था ब्रस्पती दस था वो जास्ते से जा रहा था किसी का आक्सिडेंट हो गया तो रात का समय था दो तिन जिनों ने मदद की और कहीं से उस इनसान को उठा कर उसकी बाइक स्लिप हो गए थी और माता फूट गया था, यहां पर पूरा नील था हुआ किया उसको दिमागी कोई प्रॉबलम आई जिससे कारण हुआ चकर खाकर गिर गिर गया तो इस ब्रस्पती दस वाले ने और दो तीन जिनों ने मिल कर उसको हस्पताल पहुँचा दिया पहली नेकी, दूसरी नेकी क्या हुई, डॉक्टर ने थोड़ी बहुत दवाईया लाने को की तो कहा, तो कहता कि जरूरी है, तो इनके घर में से अभी तक कोई नहीं आया था, फोन कर दिये गए थे तो इसने सोचा चलो भराईय का काम ही है, मैं लेके देता हूँ, दवाईय जब आएंगे मैं उनसे ले लूँगा पैसे तो इस इनसान ने वहाँ पर थोड़ी सी दवाईया लाके डॉक्टर को दी, तो जैसे तैसे उसका इलाज शुरू हुआ, अभी इलाज चल ही रहा था, अपरेशन धिटर में, तो इसके घर वाले आ गए, तो इसने बताया कि भाई साब आपका फलां फलां ये जो भी रिश साथ थे, ये ब्रसपती और चंदर के जूपिटर वले योग के साथ, वो धीरे धीरे एके करके नोदो गया रहा हो गए, बच गया ये अकेला, इसके दिमाग में नहीं आया कि ये घटना करम क्या घट रहा है, तो ये जब अकेला रह गया, तो उन लोगों के मन में क्या आय क्या नहीं आया, इसके बारह में मुझे नहीं मालूं, उन लोगों ने इसकों पकड़ लिया कि भाई साथ तू नहीं एक्सिडेंस कीया है तो नहीं एक्सिडेंट किया है अभी बंदा उदर आपका अपरिशन धिर्टर में है तो इन्हों ने इसको ही जिम्मेवार मान लिया और जैसे तैसे ड्राया धंकाया कूट के चैरी की धंकी धी थाने की धंकी धी मतलब काफी ड़ा लिया बठा लिया पुलीस को भी बुला ल लेकिन वो जो लोग थे जिनके किसी शक्स का एक्सिडेंट हुआ था रिष्टेदार का वो मानने को तयार नहीं थे अब सबूत तो कोई था नहीं मौकेवर यही मजूद था बाकी दो लोग भाग चुके थे तो ये बिचारा फस गया फस गया तो जैसे तैसे इसके घरवा भी आ गए घरवाले आ गए तो थोड़े ये घर से संपन थे ये नहीं कि पैसे की कमी थी तो ये संपन थे तो उन्होंने थोड़े बहुत पैसे दे के बात को वहीं रफा दफा कर दिया तो अब इसको कहते हैं निकी कर जुते खा नहीं यकीन तो करके देख तो अगर भाई साब या बेहन जी जो भी आप मिरा वीडियो देख रहे हैं अगर आपके दसमे घर में बरस्पती है चोथे घर में चंदर्मा है भूल कर भी निकीना गर्मा सजा मिलेगी उसकी यहां तक की जेल तक जा सकते हो बरस्पती यहां शनी के घर में है यहां एक ही रस्ता है चुस्त को लाकर खतम हो चुकी थी गेट से ही भाग जाता उन से ज़्यादा तेज निकलता दो बंदों से भी लेकिन ये बिचारा दवाई लाने में चक्कर में फस गया इसके घरवालों को बुलाने के चक्कर में फस गया जिसका एक्सिडेंट हुआ था और उसके बाद जूतियां प जिसे हम कहते हैं नेकी कर जूते खा नहीं यकीन तो करके रेख तो ऐसे एक्जामपल आपके आसपास भी भरे होंगे और मैं इस बार की आपको गैरेंटी देता हूं क्योंकि हमारे पास इस चीज़ का शोध बहुत अच्छे से हुआ पड़ा है प्रैक्टिकल कुंडियां पड़ी तो ऐसे लोगों की भरमार है ये जिन्दगी में कई बार ज्यादा राइज भी नहीं कर पाते क्यों कि हर काम को नाप तोल के भगवान के साथ तोलना करके चलते हैं ये काम गलत है ये ठीक है तो शनी की चुस्ती चलाकी की इन में कमी होती है इसलिए निकी के चकर म उसे बार नहीं आने पाते हैं चुस्ती चलाकी अपना नहीं पाते हैं और लोग इनको बेफ्कू बना कर इनको डरा कर इनकी मासूमित का नजाइज फैदा उठा कर इनको टॉर्चर करते हैं और कई बार ये सजा भी वुकते हैं अपने खुद के घर में इनके साथ नजाइ हैं इनके हक मारे जाते हैं और कई लोग इतने चलाग होते हैं कि मालूम है ये ब्रस्पतिि दस, चंदर चार इसके आगे दोांसों बहाओ, पैसों की बरसाद कर देगा ये आदनी, और एक जन्म हाँ एक मेरे के पास और आया था ब्रस्पती 10 और चंदर 4 वा उसने तो कमाल कर दिया क्या हुआ बैंक में रिकवरी का गाम करता था वो चंदर 10 असोय शमा कीजिए ब्रस्पती 10 और चंदर 4 और बैंक की रिकवरी में लग गया बंदा जिसके पास किष्टे लेने जाता था एक शक्स ऐसा मिला उसने क्या बोला इसको कि यार मेरी बड़ी ना तंगी चल रही है तू मेरी इंस्टॉल्मेंट भर दे ये रिकवरी करने जा रहा है तू मेरी तू इंस्टॉल्मेंट भर दे मैं दीरे दीरे तेरे को पैसे दे दूँगा ऐसा करते करते ऐसने पौने तीन लाखर पे उस शक्स ने उसकी इंस्टॉल्मेंट भर दी एक डिड़ साल के अंदर अंदर और बाद में वो शक्स कहता है तू कौन है? मैं तेरे को जानता ही नहीं कोई सबूत नहीं कोई गवाह नहीं इंस्टॉल्मेंट भरता गया मेरे पास रोते हुए आया कि मैं पौने तीन लाखर पे अपना गवाह चुका हूँ अब क्या करूँ? अब मैंने उसको फिर यही उत्तर दिया नेकी कर जूते खा नहीं यकीन तो करके देख तो ये असर है चंदर चार ब्रसपती दस का ख्याल रखिए किसी सुयोग्य से विद्वान से सला ले ले कि इनको कैसे चलाना है क्या उपाई करने है क्या परहेज करने है जिसके करण आपको ये ग्रह दुश परिनाम दे पाए नहीं तो दुनिया ऐसे ही लूटती रहेगी आपके घरवाले भी आपको ऐसे ही लूटते रहेंगे कई लोग ऐसे होते हैं आपके हक मार जाते हैं तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक वाशेयर करें चैनल अच्छा लगा तो इससे सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे इसी के साथ मैं अपनी वानी को यहीं भी राम दे रहा हूं राम जी आपकी भली करें उस गुरू उस परमात्मा की किर्पा आप पर पनी रहे जाया मतारी